साप्ताहिक राशिफल 21 to the 27th of July 2024 जुलाई माह का चौथा सप्ताह काफी खास जाने वाला है, क्योंकि इस सप्ताह कोई भी ग्रह हलचल नहीं करने वाला है। ऐसा काफी लंबे समय के बाद संयोग बना है। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 19 जुलाई को बुध सिंह राशि में प्रवेश कर चुके हैं। इसके साथ ही सूर्य और शुक्र कर्क राशि में शुक्रादित्य योग, मंगल और गुरु वृषभ राशि में मंगल गुरु योग, गुरु वृषभ राशि में रहकर कुबेर योग, शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में है जिससे शश राजयोग बन रहा है। इसके साथ ही राहु मीन राशि में और केतु कन्या राशि में विराजमान है। इसके साथ इस सप्ताह चंद्रमा गुरु के साथ युति करके गजकेसरी योग, कर्क राशि में सूर्य और शुक्र के साथ त्रिग्रही योग बन रहा है। इस सप्ताह कई राशियों की किस्मत अच्छी रहने वाली है। जाने मेष से लेकर मीन राशि तक के जातकों का साप्ताहिक राशिफल। मेष साप्ताहिक राशिफल। मेष राशि के जातकों के इस सप्ताह की बात करें तो आर्थिक स्थिति थोड़ी कमजोर हो सकती है, इसलिए व्यय की सावधानीपूर्वक निगरानी की जाए। कुछ लोग तीर्थयात्रा करने पर विचार कर सकते हैं। छात्र परीक्षाओं में अच्छे प्रदर्शन की उम्मीद कर सकते हैं और तैयारी सुचारू रूप से आगे बढ़ सकती है। जीवन के अन्य पहलू उत्कृष्ट स्थिति में होंगे, जिसके परिणामस्वरूप एक संतुलित और पुरस्कृत सप्ताह रहेगा। वृषभ साप्ताहिक राशिफल। इस राशि के जातक इस सप्ताह एक सुखद और तरोताजा अनुभव की उम्मीद कर सकते हैं। परीक्षा की तैयारी संबंधी चिंताएं और कम प्रदर्शन कुछ लोगों के लिए चिंता का कारण हो सकता है। सप्ताह व्यक्तिगत और व्यावसायिक दोनों तरह के रिश्ते स्थिर रहेंगे। सप्ताह आपके पास एक उत्कृष्ट यात्रा राशिफल है, इसलिए आप एक रोमांचक साहसिक यात्रा पर जाने में सक्षम हो सकते हैं। आप नया घर किराए पर लेने, बेचने या खरीदने पर भी विचार कर सकते हैं। आप शैक्षणिक रूप से बहुत अच्छा कर रहे हैं, इसलिए अपना ध्यान अपनी पढ़ाई पर केंद्रित रखें। कर्क साप्ताहिक राशिफल। जब आप यात्रा करते हैं तो आपको नए अनुभव प्राप्त करने और खूबसूरत जगहों की यात्रा करने का अवसर मिल सकता है। संपत्ति संबंधी चिंताएं दूर हो जाएंगी और आपको जल्द ही अपनी पसंदीदा संपत्ति मिल सकती है। प्रयास से छात्रों के लिए शैक्षणिक संभावनाएं बेहतर हो सकती हैं। आपको बेहतर प्रदर्शन और बेहतर परीक्षा परिणाम की उम्मीद करनी चाहिए। संपत्ति के मामले में सिंह राशि के लोग घर खरीदने, बेचने या किराए पर लेने में सकारात्मक परिणामों के साथ एक सहज यात्रा की उम्मीद कर सकते हैं। उनके जीवन के अन्य पहलू सकारात्मक रहेंगे, जिसके परिणामस्वरूप एक संतुलित और संतुष्ट सप्ताह रहेगा।
आप में से कुछ लोग सप्ताहांत में छुट्टी की योजना बना सकते हैं। कन्या साप्ताहिक राशिफल अपने खर्च पर नजर रखें। स्वास्थ्य की दृष्टि से संकेत उत्साहजनक हैं, लेकिन अपनी सेहत को बनाए रखना एक प्रमुख प्राथमिकता रहनी चाहिए। पारिवारिक जीवन बहुत बढ़िया रहने वाला है। कोई उत्सव आपको परिवार के सदस्यों के साथ संबंध बनाने में मदद कर सकता है। तुला साप्ताहिक राशिफल रोमांस हल्का फुल्का हो सकता है, इसलिए जीवनसाथी के साथ संचार और समझ में सुधार करने की सलाह दी जाती है। कुछ लोग छुट्टियों के नए और अनूठे अनुभवों की तलाश में हैं। हालाँकि शिक्षाविद सबसे मजबूत नहीं हो सकते हैं, कुछ का प्रदर्शन खराब है और तैयारी की कमी है। वृश्चिक साप्ताहिक राशिफल इस सप्ताह वृश्चिक राशि वालों को अपने जीवन के विभिन्न पहलुओं में उतार चढ़ाव का अनुभव होगा। नई संभावनाओं और सकारात्मक करियर उन्नति के साथ पेशेवर मोर्चा उत्कृष्ट रहने की उम्मीद है। हालाँकि वित्तीय स्थिरता सीमित हो सकती है, इसलिए कॉर्पोरेट विस्तार योजनाओं को स्थगित करने की सिफारिश की जाती है। धनु साप्ताहिक राशिफल काम में बाधाओं की उम्मीद करना उचित है, जैसे कि समय सीमा चूक जाना या सहकर्मियों के साथ असहमति होना। हालाँकि आप में इन चुनौतियों से पार पाने की क्षमता और दृढ़ संकल्प है। सामान्य लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए समाधान तैयार करने और दूसरों के साथ सहयोग करने पर ध्यान दें। मकर साप्ताहिक राशिफल आपके पेशेवर जीवन के संबंध में सितारे आपके लिए एक शानदार सप्ताह की भविष्यवाणी करते हैं। आपको पहचान के साथ साथ अपनी विशेषज्ञता दिखाने के नए अवसर भी मिल सकते हैं। यदि आप फिलहाल अकेले हैं, तो अगर आपकी मुलाकात किसी ऐसे नए परिचित से हो जो आपकी रुचि जगाता हो तो आश्चर्यचकित न हो। कुंभ साप्ताहिक राशिफल इस सप्ताह कुंभ राशि वालों को अपने कामकाजी जीवन में नए अवसरों और विकास की संभावनाओं में वृद्धि देखने को मिल सकती है। आपको अपनी सफलताओं और अपनी टीम में योगदान के लिए पहचाना जा सकता है। निजी जीवन में कुछ उतार चढ़ाव के बावजूद सप्ताह अच्छा रहेगा। मीन साप्ताहिक राशिफल इस सप्ताह मीन राशि वालों को एक या दो रोमांटिक मुलाकातों की उम्मीद हो सकती है। यदि आप फिलहाल अकेले हैं, तो नए लोगों से मिलने का प्रयास करें और खुद को वहां से बाहर निकालें। स्नेह व्यक्त करके और अपने साथी के साथ समय बिताकर मौजूदा रिश्तों में चिंगारी फिर से जगाई जा सकती है। डिस्क्लेमर, यहाँ मुहैया सूचना सिर्फ मान्यताओं और जानकारियों पर आधारित है। यहाँ यह बताना जरूरी है कि किसी भी तरह की मान्यता, जानकारी की पुष्टि नहीं करता है। किसी भी जानकारी या मान्यता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह लें।